क्वेशन नमर 17 इन अ सर्कल टू कॉर्ड्स A, B and C, D इंटरसेक्ट एट अ पॉइंट पी इंसाइड दिस सर्कल आप देख सकते हैं A, B और C, D दो कॉर्ड हैं जो एक दूसरे को पॉइंट P पर कट कर रही हैं आपको P, A, C P, A, C और ट्रियंगल P, D, B सिमलर दिखाना है साथ में P, A into P, B is equal P, C into P, D बच्चों ये प्रूब करना है कोशन नमर 17 में चलिए स्टार्ट करते हैं कोशन नमर 17 17 बच्चों यहाँ पर एक सर्कल दिया गया है आपको दू कॉर्ड दी गई है इस तरह से P, B, C और P जो पॉइंट P पर कट कर गई है और इंको जोइन करा दिया है पर यहाँ पर बच्चों गिवेन है आपको क्या दिया गया है पहली चीज़ E, B and C, D are two quads E, B and C, D are two quads यह दो quads आपको देगे प्रूब क्या करना है आपको तू प्रूब बच्चों प्रूब करना है ट्रैंगल P, A, C सिमलर है ट्रैंगल P, D, B के यह ट्रैंगल इसके सिमलर है पहली चीज़ दूसरी चीज़ आपको प्रूब करना है P, A into P, B is equal P, C into P, D बच्चों यह प्रूब करना है तो यहाँ पर स्टार्ट करते हैं तो आप दियान दे यही ट्रैंगल लेके चलते हैं इन ट्रैंगल P, A, C एन ट्रैंगल P, D, B बच्चों पहली चीज़ एंगल A, P, C यह वाला एंगल इक्वल होगा एंगल D, P, B, K D, P, B, K रीजन आप क्या दोगे वर्टिकली अपोजिट एंगल आपको पूरा लिपना होगा दूसरी चीज़ एंगल C, A, P C, A, P यह वाला एंगल इक्वल होगा B, D, P, K लिखोगे एंगल इन सेम सेग्मेंट बच्चो ध्यान दें जब आर्क B, C को लेकर यह एंगल बन रहे हैं सर्कम्फरेंस पे यह एंगल आपस में एक्वल होते हैं यह आर्क यहाँ पर एंगल A बना रहा है और यही यहाँ पर एंगल D तो एंगल इन सेम सेग्मेंट हमेशा बराबर होते हैं क्लास 9 में आपने पढ़ा हुआ तो एंगल इन सेम सेग्मेंट यह रीजन दोगी देन बाई एंगल एंगल सिमिलर्टी बच्चो ट्रेंगल पी ए सी सिमिलर हो गया ट्रेंगल पी डी बी के पहली चीज़ा आपने प्रूट कर दी अब जब ट्रेंगल सिमिलर होते हैं तो उनकी करिस्पॉंडिंग साइड के रेशियो भी आपस में एक्वल होते हैं देन वी जब राइट पी ए अपन पी डी इस इक्वल पी सी अपन पी बी लिख सकते हैं प्रॉस मल्टिप्लाइ कर दिया आपने तो पी ए इंटु पी बी बच्चो एक्वल हो जाएगा पी सी इंटु पी डी और यही आपको प्रूब करना दे सेकेंड पार बच्चो प्लियर हो गया होगा कोशन नमबर सबन की नेक्स कोशन है कोशन नमबर एटीन तो कॉड्स एबी और सीडी आफ सर्कल इंटरसेक्ट अट पॉइंट पॉइंट पी आप देख सकते हैं दो कॉर्ड एबी और सीडी अकर इनको आगे बढ़ाते हैं तो की पर कट करते हैं प्रूब्ग दैट ट्रेंगल spicy यह छोटा वाले ट्रेंगल और यह बढ़ा वाले पूइंट इंटो पी बीज इंटो पी इंटो पी इनटो पी ड़ आपको प्रूब करना चली स्टार्ट करते हैं, question number 18 का solution, 18 number, उच्छों यहाँ पर एक circle आपको दिया गया है, एक cord दी गई है आपको, आपको प्रूब क्या करना है, सबसे पहले given, आपको दिया क्या गया है, बच्छे given में आपको दिया क्या गया है, आप given में लिखोगे, triangle PAC और PBD को आपको similar true करना है, उसके पहले given, AB and CD are two quads, इस दो quads आपको दिखेंगे, प्रूब क्या करना है, आप लिखेंगे टूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबूबू इस इक्वल है PC इन्टू PT ये दो चीज़े आपको प्रूब करने है चलिए स्टार्ट करते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले दोनों ट्रैंगल को आपको similar प्रूब करना है ये छोटा वाला ट्रैंगल और ये बड़ा वाला ट्रैंगल कैसे प्रूब किया जाए सबसे पहले आप ध्यान दें एंगल A, B, D ये वाल एंगल और A, C, D ये वाल एंगल सिंस एंगल A, C, D प्लस एंगल A, B, D बच्चो इनका स्वम कितना होगा 180D क्यों रिजन होगा अपोजिट एंगल साफ साइकलिक कोडिलेटर अपोजिट एंगल साफ साइकलिक कोडिलेटर जो साइकलिक कोडिलेटरल होते हों उनके आपोजिट एंगल का सम 180 होता है तो आप ये लिख दिया सबसे तरह बचो इसी तरह से P, C, A ये वाल एंगल एंगल P, C, A प्लस एंगल A, C, D इनका सम भी 180 डिग्री होगा रीजन दोगे लीनियर पेयर आफ एंगल दोनों का सम 180 क्योंकि स्टेट लाइन है बचो ये भी 180 है ये भी 180 है तो आप दोनों की इक्वल कर सकते हो तो आप डारेक्ट दिक सकते हो प्लस A, B, D इस इक्वल P, C, A प्लस A, C, D A, C, D से A, C, D कट हो जाएगा बचो आजाएगा एंगल A, B, D इस इक्वल P, C, A इसको मिने डाल दिया थार्ड ध्यान दें A, B, D हमने दिखा दिया ये एंगल इस इंगल की इक्वल है अब ट्रेंगल प्रूब करेंगे सिम्डा क्योंकि हमें दो एंगल की जुरूद थी नाउ इन ट्रेंगल P, A, C एंट्रेंगल P, D, B बचो पहली चीज एंगल P, C, A इस इक्वल एंगल A, B, D या इसको P, B, D भी कह सकते हैं P, C, A और P P, C, A is equal A, B, D A, B, D A, B, D या इसको आप P, B, D लिख लो तो ज्यादा बहतर हैं इसको आप P, B, D भी लिख सकते हैं आप ध्यान दें A, B, D बोलें या P, B, D बोलें एक ही बात है यहाँ पर रीजन दे दें प्राम फ्री दूसरी चीज एंगल पी दूनों में आ रहा है छोटे वाले ट्रेंगल में और बड़े वाले में ट्रेंगल पी इस एकवल अंगल पी यह रीजन यहाँ पर देंगे हम कॉम तो कॉम ने भी यह क्लियर हो गया होगा देन बाई एंगल एंगल सिमिलर्टी बच्चो ट्रेंगल पी एसी सिमिलर हो गया ट्रेंगल पी डी बी के और बच्चों जब triangle similar होता तो उनके corresponding side के ratio अपस में equal होते हैं तो आप यहाँ लिख सकते हैं PA upon PD is equal PC upon PB यह लिख सकते हैं corresponding side के ratio cross multiply कर दिया तो PA into PB is equal PC into PD बच्चों यही आपको prove करना था second part एक आसान सा question था मिलता जुलता था 17 के जैसा तो आप ध्यान से इन questions को करते रहें question को बार बार पढ़ें और अपने आप से करने की कोसिस करें चलिए बढ़ते हैं अगले question number, question number 19 की तरफ से in a right triangle ABC ABC right triangle triangle दिख रहा है जो की B per 90 degree है D is a point on hypotenuse such that BD perpendicular AC BD AC per perpendicular है DP AB per perpendicular है और DQ BC per perpendicular है then prove that आपको prove करना है DQ square is equal DP into QC दूसरा आपको prove करना है DP square is equal DQ into AP ये बच्चें आपको prove करना है तो start करते हैं question number 90 बच्चें यहाँ पर question number 19 में आपको right angle triangle दिया हुआ है A, B, C और यहाँ पर point P है D P, D, Q इसको भी join किया गया है ये 90 degree है ये 90 degree है ये 90 degree है और यहाँ पर आपको 90 degree दिये गए है तीन लाइन ये आपस में 90 degree पर है ये आपस में 90 degree पर है और ये इसके साथ 90 degree पर है बच्चू यहाँ ध्यान दें statement टेक फ्रोरम का ये आपस्ट अपस्ट पर्पंडिकुलर if a perpendicular is drawn from the vertex of right angle of right triangle triangle to hypotenuse hypo tennis then triangles triangles on both sides on both sides of perpendicular of parpandri puller are similar to whole triangle whole triangle and also to each other you have to see if a right triangle triangle and here perpendicular draw किया गया है यहां से परपंडिकुलर ड्रॉप किया गया है तो यह वाला ट्रैंगल और यह वाला ट्रैंगल यह सिमिलर होते हैं आपस में और इस बड़े वाले के साथ भी सिमिलर होते हैं यही चीज यहां पर भी ध्यान दें यहां पर परपंडिकुलर ड्रॉप किया गया है तो now पहला पार्ट ले लेते हैं stream A using our property in Triangle BDC इस ट्रेंगल में प्रपर्टी यूज़ करेंगे तो आपका ट्रेंगल CQD CQD similar होगा ट्रेंगल DQBK CQD DQBK similar होगा ट्रेंगल similar है तो इनके side के ratio equal होगे यानि CQ upon DQ is equal DQ upon QB यह लिख सकते हैं अब अच्चों यहाँ पर cross multiply किया तो DQ square DQ square is equal equal होगा QB into CQ के इसके equal होगा DQ square is equal CQ into QB अब अच्चों ध्यान दें A DQ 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 are 90 degree आप देख सकते हैं इसका मतलब क्या हुआ therefore BQDP is a rectangle rectangle होगी और rectangle है तो opposite side equal होगी therefore QB is equal DP होगा और DQ is equal PB होगा इसको वन मान लेते हैं from 1 क्या लिख सकते हैं DQ square is equal BQ BQ की जगे हम DP लिख सकते हैं into CQ या QC लिख सकते हैं यह आपको पहला पार्ट प्रूब करना था यह पार्ट प्रूब हो गया बस आपको यह statement ध्यान रखना होगा लिखना होगा इसको प्रूब करने के लिख सकते हैं तो B में similarly लगा कर सकते हैं similarly in triangle A, P, D and D, B, P similarly triangle A, P, D similar होगा triangle D, P, B अपर triangle similar है तो side के ratio यहापे भी equal होगी A, P upon D, P is equal P, D upon P, B cross multiply किया बच्चों P आजाएगा D, P square is equal A, P into P, B therefore D, P square is equal P, B की जगे बच्चों क्या लिख सकते हैं P, B की जगे बच्चों की लिख सकते हैं तो D, Q into A, P यही आपको प्रूव करना था यहां मेंचन कर दें आपने कहां से लिखा from 1 की helping बच्चों यह था question number 19 थोड़ा सा लेंदी हो गया थोड़ा ध्यान से आपको देखना होगा इसको complete करने के लिए अगले question की तरह बढ़ते हैं question number 20 बच्चों next question है last question है if A, D and P, M are medians of triangle A, B, C and P, Q, R respectively A, D, A, B, C की median है और P, M, P, Q, R की median है बच्चों यहां पर triangle A, B, C similar P, Q, R दिये हुए है आपको प्रूव करना A, B upon P, Q is equal A, D upon P, M तो चलिए start करते हैं question number 20 के solution question number 20 if A, D and P, M are medians of triangle A, B, C and P, Q are respectively where triangle A, B, C and P, Q are similar then prove that A, B upon P, Q is equal A, D upon P, M बच्चों यह आपको प्रूव करना है question number 20 चलिए start करते हैं 20 यहां पर एक triangle A, B, C दिया है जहां पर A, D median है P, Q, R दिया है जहां पर P, M median है बच्चों दो triangle दिये गए हैं with medians A, D and P, M साथ में दोनों triangle similar दिये गए हैं prove करना A, B upon P, Q is equal A, D upon P, R यह आपको प्रूव करना है अब बच्चों ध्यान दें since triangle A, B, C similar triangle P, Q, R बच्चों यह दोनों triangle similar दिये गए हैं अब अगर triangle similar हैं बच्चों आप क्या लिख सकते हो इनके जो corresponding sides हैं उनके ratio आपस में equal होंगे therefore आप लिख सकते हो आसानी से आप लिख सकते हो इसके लावा बच्चों corresponding angle भी equal होंगे and angle A is equal angle P angle B is equal angle Q angle C is equal angle R यह भी आप लिख सकते हो तो यहां तक तो आपको अच्छे से clear हो गया होगा अब अच्चों ध्यान दें A B upon P Q is equal BC upon Q BC upon हमने दोनों side में उपर नीचे यहां पर half से multiply कर दिया 1 by 2 से उपर भी 1 by 2 से नीचे भी अब बच्चों ध्यान दें A B upon B Q इस इक पर देंगे AD median है यानि यह दोनों इससे बराबर यह से equal है और यह से equal है बच्चों BC के हाप BC के हाप को हम BD भी लिख सकते हैं BC के हाप को हम BD लिख सकते हैं और Q R के हाप को Q M लिखा जा सकता है यहां पर हमने Q M लिख दिया Q बिल्कुल लिख सकते हैं इसको हमने लिख लिया 1 यह condition कहा से लिख? From ever उपर से हमने लिखा दूसरी चीज एंगल P is equal एंगल Q यह कहा से लिखा? From ever इसको भी हमने लिखा From ever from 1 and आप ध्यान दे AB upon PQ BD upon Q M और बीच का एंगल From 1 and 2 by side angle side similarity बच्चों ट्रेंगल अब बच्चों ट्रेंगल ABD ABD similar हो गया ट्रेंगल P, Q, M अब बच्चों ट्रेंगल सिम्लर है तुनके corresponding side के रिश्यो एक्वल होंगे therefore लिख सकते हैं AB upon P, Q is equal AD upon PM और बच्चों यही हम लोगों को प्रूब करना था यह complete हो गई है exercise 7 धन्यवाद